नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल stock education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं आपके लिए Stock Market से डेली अपडेट्स लाता हूँ, सो प्लीज़ सब्सक्राइब इस चैनल। दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको।
आज हम बात करने जा रहे हैं Lloyd Steel industry limited. अगर इस कंपनी की बात करें तो यह कंपनी पिछले एक महीने में 100 परसेंट के आसपास का रिटर्न दे चुका है और उसके बाद भी ये कंपनी काफ़ी तेज़ी के साथ भाग रहा था। लेकिन आप देखेंगे इस कंपनी में अब से लोअर सर्किट लगना स्टार्ट हो चुका है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, किस लेवल पर हम इसमें एग्जिट करने का मौका ढूंढ सकते हैं, क्या हमें एग्जिट करना भी चाहिए या फिर इस शेयर को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए। कंप्लीट डिटेल की बात करेंगे तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस न करें। अगर बीच का पार्ट आपको नहीं पसंद है तो आप चार्ट का पार्ट जरूर देखें, क्योंकि चार्ट में हम कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल की बात करेंगे, कुछ सपोर्ट लेवल की बात करेंगे जहां से यह कंपनी बाउंस बैक कर सकता है। तो देख लेते हैं क्या डिटेल बनता है। अगर आज के क्लोजिंग की बात करें तो आप देखेंगे तीन रुपये पैंसठ पैसे पे आज इसने क्लोजिंग लिया, जो कि इसका लोअर सर्किट भी था। वहीं अगर फिफ्टी टू वीक हाई और लो की बात करें तो आप देखेंगे तीन रुपये नब्बे पैसे, जो कि इसने अपना हाई बनाया था 24 जून 2021 को। वहीं 52 वीक लो की बात करते हैं तो पैंसठ पैसे का ये शेयर हुआ करता था 1 दिसंबर 2020 को, और उसके बाद से इस कंपनी में काफ़ी तेज़ी देखने को मिला और यह कंपनी पहुंच चुका है तीन रुपये नब्बे पैसे के पास तक। अगर वहीं आज इसमें सेलिंग की बात करें तो आप देखेंगे सेलिंग की क्वांटिटी पड़ी हुई थी दो लाख चौदह हज़ार, लेकिन कोई बायर नहीं था, इसलिए इसमें कोई बाइंग नहीं हुई है। देख लेते हैं कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों अगर इस कंपनी के हम रिटर्न की बात करते हैं तो आप देखेंगे एक महीने में इस कंपनी ने आपको 91% से ज़्यादा का रिटर्न दिया है, जबकि अगर बात करें तीन महीने में 216% का रिटर्न, छः महीने में 286% का रिटर्न और एक साल में 203% का रिटर्न। दो साल की बात करते हैं तो 592% का रिटर्न देखने को मिला है। अगर बात करें तीन साल की तो 227% का रिटर्न और चार साल में 117% तक का रिटर्न देखने को मिल गया है इससे। इस कंपनी के ऑल टाइम हाई के चार्ट की बात करें तो आप देखेंगे इसने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था चार रुपए के ऊपर, यानी चार रुपये दस पैसे के आसपास का। लेकिन उसके बाद से इस कंपनी में गिरावट आई और यह कंपनी ने अपना लो बनाया, जो कि इसका ऑल टाइम लो बना हुआ था पैंतीस पैसे का, जो कि इसने बनाया था सत्ताईस मार्च 2020 में। और उसके बाद से इस कंपनी में तेजी देखने को मिला और यह कंपनी फिर से चार रुपये के पास पहुंचकर, यानी तीन रुपये नब्बे पैसे के पास पहुंचकर वहां से फिर से यू टर्न ले लिया। तो क्या ये अपना ऑल टाइम हाई नहीं तोड़ पाएगा? क्या दोबारा अटेम्प्ट करेगा उस लेवल को तोड़ने के लिए? देख लेते हैं चार्ट क्या कहता है। दोस्तों चार्ट की बात करें तो आप देखेंगे जो ये लेवल था इस कंपनी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था और चार रुपये का जो रजिस्टेंस है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यह कंपनी तीन रुपये नब्बे पैसे यानी जस्ट चार रुपये के पास से ही अपना यू टर्न लिया है। तो क्या इसमें बहुत भारी गिरावट आएगी? ऐसी कोई भी बात नहीं है, क्योंकि दोस्तों किसी भी शेयर में कोई भारी गिरावट किसी रीजन के कारण आती है। हालांकि ये शेयर कुछ ज़्यादा ही भाग चुका था तो जाहिर सी बात है थोड़े बहुत तो करेक्शन देखने को मिलेंगे। अब एक महीने में हंड्रेड परसेंट का रिटर्न अगर देता है तो पंद्रह से बीस परसेंट पच्चीस परसेंट तक करेक्शन भी बनता है। तो देख लेते हैं यह कंपनी कहाँ तक करेक्ट हो सकती है उस लेवल की अगर बात करते हैं तो दोस्तों आप देखेंगे इसमें जो आज की क्लोजिंग हुई है वो है तीन रुपये पैंसठ पैसे। इसका जो पहला सपोर्ट लेवल बनता है वो बनेगा तीन रुपये दस पैसे का। अगर इस लेवल पे ये सपोर्ट लेकर बाउंस बैक करता है तो फिर ये फिर से चार रुपये का अटेम्प्ट करेगा। लेकिन अगर इस लेवल पे ये सपोर्ट नहीं ले पाता तो फिर क्या होगा, फिर दो रुपये तीस पैसे का अगला इनका सपोर्ट बनता है। हालांकि लेवल थोड़ा छोटा है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गैप अप है, लेकिन ये लेवल्स ही इन शेयर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होते हैं। तो दो रुपये तीस पैसे के पास ये शेयर सपोर्ट लेकर अगेन बाउंस बैक करेगा तो फिर अगला जो ये टारगेट टच करेगा वो पाँच रुपये का टारगेट होगा। लॉन्ग टर्म वाले बने रह सकते हैं, शॉर्ट टर्म वाले अगर एग्जिट का मौका ढूंढे तो आपको बीस बीस में मौके देखने को मिलेंगे, यानी कि बीस बीस में इसमें बाइंग की क्वांटिटी देखने को मिलेगी, तो आप वहां पे चाहे तो एग्जिट कर सकते हैं शॉर्ट टर्म वाले। उसके बाद जब ये शेयर नीचे जाकर अगेन बाउंस बैक करता है तो फिर आपसे इस शेयर में फिर से बाइंग कर सकते हैं और इसी हिसाब से आप अपनी आगे की रणनीति अपना सकते हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म वाले बने रह सकते हैं, कोई जल्दबाजी ना करें, क्योंकि लॉन्ग टर्म में भी इस कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। ऐसा नहीं कि पिछले एक साल या फिर डेढ़ साल से भाग रहा है या कोरोना काल में भागना स्टार्ट किया है। हालांकि कोरोना काल में जो स्टील के प्राइसेस बढ़े हैं उसके साथ साथ जो रिलेटेड जो न्यूज आए हैं उसके पीछे तो यह कंपनी भागा ही, लेकिन यह कंपनी कुछ ज़्यादा ही भाग चुका था। तो जाहिर सी बात है इसका जो एक्चुअल प्राइस है उसके पास आकर ये सपोर्ट लेगा और फिर से जब भागना स्टार्ट करेगा तो वो फिर इसमें एक काफ़ी बड़ी हेल्दी ग्रोथ देखने को मिल जाएगा, तो आप उसका वेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.